इन तीन तस्वीरों में कुछ कौमन है तो वो है मोधी और जो बदला है वो है स्टार टॉयलेट एक प्रेम कथा को लेकर अक्षर के साथ मोधी तो सचन अपनी फिल्म सचन अबिलियन ड्रीम्स और प्रियंका की तस्वीर मोधी के साथ तीनों तस्वीरों को अगर देखें तो ये आपको आम लगें लेकिन अगर दूसरे पहलू से देखें तो देश के प्रधानबंतरी फिल्मों के प्रमोशन के लिए इस्तमाल तो नहीं हो रहे भले ही मुद्दा सोशल हो या फिर भारत में खेल के नाम पर जिसे भगवान माना जाता हो उसकी या अब जिस अदाकारे ने बॉलिवट से लेकर हॉलिवट तक अपने काम का सिक्का चलाया हो वो बरलिन में प्रियंका का मिलना भले ही ट्विटर की चिडिया उड़ा कर साईयो बताय गया हो लेकिन जानकारों की माने तो ये फिल्मी प्रमोशन का हिस्सा है जिसमें मोदी भारत के दर्शकों को लुभाने का एक जरिया मात्र है हॉलिवुट की जब भी कोई फिल्म रिलीज होती है तो उसके दर्शकों के केंदर में भारत का बाजार होता है और इस बाजार को लुभाने के लिए मोदी से बड़ा कोई ब्रैंड नहीं है ऐसे में बर्लिन में विश्व सुन्दरी प्रियंका के मिलने को महस इत्तिफाक का नाम दे दिया जाये तो ये फिल्मी पटकता के साथ शायद ना इंसाफी होगी क्योंकि फिल्मी पटकता अब सिर्फ वो नहीं होती जिसे आप थियेटर्स में पॉपकॉन खाते वे देखते हैं बलकि अब फिल्मी पटकता फिल्म के रिलीज होने से पहले हर वो इत्तिफाक होती है जिसके जरिये फिल्म का प्रोमोशन किया जाता है दरसल मोधी किस से मिल रहे हैं इसमें हर किसी की दिल्चस्पी होती है जब भी कोई स्टार मोधी से मिलता है तो उसकी फिल्म अपने आप ही चर्शा में आ जाती है ऐसे में फिल्म स्टार्स के लिए मोधी फिल्म को प्रमोट करने का सबसे बहतरीन जरihा बनते जा रहे हैं ऐसे में उमीद लगाई जा रही है कि आने वाले वक्त में इन तस्वीरों के साथ और कई तस्वीरे जुडेंगी और मोधी फिल्म प्रचारक के तौर पर भी उभरने लगे एनमेफ निउस की रिपोर्ट